Ad rotation Google ads. दोस्तों ये एक ऐसी सेटिंग है जिसकी मदद से आप अपने एड्स की परफॉर्मेंस बेटर कर सकते हो, क्योंकि इसके थ्रू आप अपने ऐड को ऑप्टिमाइज कर रहे हो। तो क्या है AD Rotation, हम आज इस वीडियो के अंदर जानेंगे, पूरी इंफॉर्मेशन आपको देंगे और इसके क्या बेनिफिट्स हैं। इसके साथ साथ आप अगर Facebook, Twitter, SEO, social media, affiliate marketing जैसे 50 से ज़्यादा Digital Marketing के कोर्सेज सीखना चाहते हो तो हमारे चैनल से फ्री ऑफ कॉस्ट सीख सकते हो, because channel पे ऑलरेडी 1500 से ज़्यादा वीडियोस है विद लेटेस्ट कंटेंट, और आने वाले कुछ टाइम के अंदर हम कई सारे कोर्सेज ला रहे हैं, तो तुरंत चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि कुछ मिस ना हो। चलते हैं और सीखते हैं।
दोस्तों गूगल एड्स वीडियो में आज हम आपको सिखाएंगे, बताएंगे अच्छे से कि AD Rotation क्या होता है, इसके क्या फ़ायदे होते हैं और क्यों गूगल इसको ऑटोमेट लेवल पे रखना चाहता है। तो सबसे पहले ये सिंपल है, आपको अपने कैंपेन सेटिंग्स के अंदर आना है और जब आप थोड़ा नीचे आएंगे तो आपको मोर सेटिंग्स के अंदर AD Rotation का एक ऑप्शन दिखाई देगा। AD Rotation में चार ऑप्शंस आते हैं। अभी मैं चारों के बारे में आपको बता रहा हूँ, बट बेसिकली जो नीचे दो ऑप्शंस हैं वो not supported इसलिए आ रहे हैं क्योंकि मैंने अभी कन्वर्जन्स की जो बिडिंग स्ट्रेटजी है वो यूज़ नहीं कर रखी। तो ये भी डिपेंड करता है कि आपने कौन से बिडिंग स्ट्रेटजीज और कौन से कैंपेन आप चला रहे हो, जिसके हिसाब से यहाँ पर ऑप्शंस आपको ज़्यादा या कम मिलते हैं। मगर सम, समझना इसको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि optimize prefer best performing ads, इसका मतलब क्या है कि मान लीजिए जब आप मल्टीपल कैंपेन्स चलाते हो, <clears throat> कई बार क्या होता है आप एक कैंपेन के अंदर मल्टीपल एड्स, ठीक है, एड ग्रुप्स, कई सब चीज़ें मल्टीपल एक ही कैंपेन में चलाते हो, तो वहां पर जब गूगल लोगों को आपका ऐड दिखाता है तो हर ऐड पे लोगों का रिस्पॉन्स आता है। अब जो ऐड जितना लोगों को अपील करेगा, जितना अट्रैक्ट करेगा, लोग उसके संग जितना इंटरेक्ट करेंगे, क्लिक करेंगे या उसको देखेंगे, तो गूगल अपने आप आइडेंटिफाई करेगा, ठीक है, जैसे जैसे उन एड्स की परफॉर्मेंस वो एनालाइज करेगा, उनका मशीन लर्निंग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ही समझेगा कि ये जो मल्टीपल एड्स आपने बनाए हैं इसमें से ये पर्टिकुलर एड सबसे ज़्यादा लोगों को पसंद आ रहा है, लोग इस पर इंटरेक्ट कर रहे हैं, ये उससे कम आ रहा है और ये उनसे कम आ रहे हैं।
तो जो भी आपके बेस्ट परफॉर्मिंग एड होगा सबसे ज़्यादा, उसको वो प्रेफरेंस देगा, क्योंकि गूगल ये एक्सपेक्ट कर रहा है कि इस वाले ऐड को अगर ज़्यादा दिखाया जाएगा तो ज़्यादा क्लिक्स और कन्वर्जन्स आने की आपको ज़्यादा चांस है और आपका पैसा भी मतलब उसके मतलब उसका आरओआई भी आएगा, आरओएस भी आएगा। तो इस इंटेंशन से किया जाता है गूगल के द्वारा। और आप अगर खुद भी सेलेक्ट कर रहे हो ऑप्शन तो मैं आपको सजेशन दूंगा कि आप पहला ऑप्शन चूज कीजिए। मान लीजिए अब अगर आप सेकंड ऑप्शन भी चूज कर लेते हो तो भी देखो डू नॉट ऑप्टिमाइज, आप ऑप्टिमाइज मत करो, आप रोटेट करो एड्स को इनडेफिनेटली। मतलब अगर आपने मल्टीपल एड्स बनाए हैं तो आपने कुछ सोच समझ के बनाए होंगे, तो आप गूगल को ये निर्देश दे रहे हो कि भाई मेरे एड्स को बेस्ट परफॉर्मिंग को ऑप्टिमाइज मत करियो, जैसे जैसे एड्स हैं उनको उस उस तरीके से अलग अलग लोगों को दिखा। मगर फिर भी गूगल देखो क्या कह रहा है कि आप ऊपर वाली स्ट्रेटजी ही अप्लाई करो, क्योंकि इससे क्या होता है आपको बेहतर रिजल्ट्स आते हैं और इससे आपका पैसा भी बचता है। इवन यहाँ पर भी ये बोल रहा है कि ठीक है वो इवनली दिखाएगा, ठीक है, मगर उसके बाद भी अगर जो अगर <clears throat> आप स्मार्ट बिडिंग यूज़ कर रहे हो कि गूगल के ऊपर आपने छोड़ दिया, स्मार्ट बिडिंग अगर आप यूज़ कर रहे हो तो भाई गूगल तो यही चाहेगा ना कि अगर आप ऑटोमेशन चाह रहे हो, स्मार्ट बिडिंग चाह रहे हो, तो गूगल तो ऑप्टिमाइज करेगा ही करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि उसको तो आपको रिजल्ट्स देने हैं, ठीक है। तो इसलिए गूगल <clears throat> रिजल्ट्स लाने के लिए पहला वाला स्ट्रेटजी ही चूज करता है। <clears throat> फिर ऑप्टिमाइज फॉर कन्वर्जन्स, ये जब आप कन्वर्जन्स के ऑटोमेटेड ऐड चलाते हो तो ये आपके ऐड को ऑटोमेटिकली कन्वर्जन्स के हिसाब से ऑप्टिमाइज करता है और बेहतर करता है। जैसे जैसे जिसका लर्निंग और आपकी ऑडियंस समझता है उसके ऊपर, उनके रिस्पॉन्स समझता है आपके ऊपर, आपकी टारगेटिंग क्लियर होती है, ठीक है, और आपके पास जो कन्वर्जेंस है उसको समझता है, तो उसके हिसाब से वो ऑप्टिमाइज करता है। अब रो रोटेट इवनली की मतलब भाई कुछ नहीं करना, बस रोटेट करो, ठीक है, अलग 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 मेरे एड्स को रोटेट करो, सब दिखने चाहिए। बट फिर भी मैं आपको बताऊं, अगर आप खुद भी ऐड चला रहे हो और आपको कुछ भी चूज करना है तो द बेस्ट वे कि आप बेस्ट परफॉर्मिंग एड्स ऑप्टिमाइज वाले ऑप्शन को चूज कीजिए, ताकि आपको भी तो आइडिया हो कि भाई ऐड तो बहुत सारे बनाए हैं मगर कौन सा मेरा परफॉर्म करेगा आपको पता लगे, और जो परफॉर्म करेगा उसी में पैसा खर्च हो, वरना तो आपका पैसा बर्बाद होगा। और ना आप चाहते हो कि बर्बाद हो, ना आप ये चाहते हैं आपके क्लाइंट का पैसा खराब हो अगर आप किसी के लिए ऐड चला रहे हो। तो इन बातों को ध्यान रखिएगा। Thank you.
उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बेहद पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में बताएं और अगर आपकी कोई क्यूरीज हैं वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। दोस्तों, अगर आप डिजिटल मार्केटिंग ट्रेनिंग या डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज हमारी कंपनी से लेना चाहते हो तो आप हमारी वेबसाइट marketingfundas.com पर जा सकते हो या हमारे दिए हुए नंबरों पर कॉल कर सकते हो।
दोस्तों डिस्क्रिप्शन में कुछ इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट सर्विसेज के लिंक दे रहा हूँ, आप उनका यूज़ कर सकते हो, बेनिफिट ले सकते हो और हमें सोशल मीडिया पे फॉलो करके लेटेस्ट अपडेट्स ले सकते हो। Thank you for watching Marketing Fundas.